तो दोस्तों, एक और नया दिन और मैं Baljeet Parmar हाजिर हूँ एक नई कहानी, एक नया किस्सा लेकर। आज आपको बताएँगे कहानी ये उत्तर प्रदेश के उस Mafia Don की जो बेसिकली पैदाइश था पॉलिटिकल माफिया की, बाद में बन गया सरगना और उसका नाम था Mukhtar Ansari. अब अगर देखें इस आदमी के परिवार को तो बहुत अजीब लगता है कि इतने बड़े इलस्ट्रियस परिवार से पैदा हुआ बंदा Mafia Don कैसे बन गया। शायद हिंदुस्तान में किसी भी और Mafia Don की कहानी इस किस्म की नहीं है। बहुत से लोग गरीब घरों से आए या कुछ इक्का दुक्का सौ पचास सौ एकड़ ज़मीन के मालिक बाप का बेटा Mafia Don बन गया, लॉरेंस बिश्नोई की तरह या इस किस्म के और दो चार हो गए। लेकिन इतने बड़े परिवार से आना, पढ़े लिखे परिवार से, देश के लिए जूझने लड़ने मरने वाले परिवार से निकल के एक आदमी Mafia Don कैसे बन जाता है, ये अभी तक समझ में नहीं आता। लेकिन एक बात क्लियर कट समझ में आती है कि ये बेसिकली देश में बढ़ते हुए पॉलिटिकल माफिया की कहानी है, जिसका सबसे बड़ा सरगना Mukhtar Ansari था। और पहले थोड़ी इसके परिवार पे नज़र डालें। इनका दादा Mukhtar Ahmad Ansari 1926-27 में भारत की उस समय की इंडियन नेशनल कांग्रेस जो थी आईएनसी, उसके देश के प्रधान रहे। उसके भी पहले महात्मा गांधी के साथ काम करते हुए देश की आज़ादी की मूवमेंट में सरगर्म हुए और महात्मा गांधी के असर के नीचे कांग्रेस में तरक्की करते रहे और 1926-27 में एक साल ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के प्रधान रहे। कितनी बड़ी बात है उस ज़माने में जो पार्टी देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ रही थी, महात्मा गांधी, सरदार पटेल, बड़े बड़े लीडर मोहम्मद अली जिन्ना, सब लोग लड़ रहे थे। उनमें से एक सिपाही था Mukhtar Ahmad Ansari. उनके बाद आज़ादी के बाद, उसके पहले भी शायद जामिया मिलिया इस्लामिया जो यूनिवर्सिटी बनी, उसके बहुत सालों तक वो डॉक्टर अंसारी जो थे वो वाइस चांसलर रहे, उपकुलपति एक यूनिवर्सिटी के। दो बड़ी यूनिवर्सिटियां थी तभी, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी और जामिया मिलिया। उसका उपकुलपति होना अपने आप में बहुत बड़ी बात थी उस ज़माने में, वाइस चांसलर होना।
और देश के इस यूनिवर्सिटी को स्थापित करने में भी उनकी बहुत भूमिका थी। बहुत काम किया उन्होंने एजुकेशन के फ़ील्ड में। कॉलेज तो एक Mukhtar Ansari ने भी खोला था गाजीपुर में, लेकिन उस पर बुलडोज़र चल गया। खैर तो उस इतने बड़े दादा के घर में पैदा होना और उसके छोड़ो, इनका पिता सुबहानुल्लाह अंसारी, वो कट्टर कम्युनिस्ट थे। आपको बड़ी हैरानी होगी सुन के। गाजीपुर के बहुत बड़े कम्युनिस्ट नेता थे, लीडर थे। और 1971 में उनको गाजीपुर की जो लोकल काउंसिल, म्यूनसिपल काउंसिल होती है, कमेटी होती है, उसका निर्विरोध प्रेसिडेंट चुना गया था। इतनी उनकी इज़्ज़त थी अपने इलाके में। ये तो इनके बाप और दादा की कहानी। और इनके नाना मोहम्मद, वो, वो उनका सरनेम अभी दिमाग में नहीं आ रहा, वो मोहम्मद हुसैन शायद, वो इंडियन आर्मी में ब्रिगेडियर थे भारत की फौज में। और उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी के बाद जो पाकिस्तान के कबायलियों ने हमला किया था जम्मू कश्मीर पे, जब वो कश्मीर को पाकिस्तान के साथ मिलाना चाहते थे 1948 में, उसमें उनका उन कबायलियों के साथ लड़ते हुए ब्रिगेडियर साहब शहीदी प्राप्त करते हैं और उनको मरने के बाद 1948 में महावीर चक्र दिया गया। आप देखिए, आप इतने बड़े खानदान से आने के बाद यही काफ़ी नहीं है, Mukhtar Ansari के रिश्ते में लगते एक चाचा हमीद अंसारी, वो भारत के सबसे लंबे समय तक रहने वाले उपराष्ट्रपति थे और राज्यसभा के चेयरमैन थे। आपने देखा होगा उनको लोकसभा राज्यसभा की कार्रवाई के चलते हुए, और बहुत वेल रिस्पेक्टेड लीडर थे, सब पार्टियों के लीडर उनकी रिस्पेक्ट करते थे। उसी खानदान से निकला ये लड़का Mukhtar Ansari, पाँच बार मऊ जो एरिया है एम ए यू यूपी का, वहाँ से पाँच बार विधायक चुना गया, दो तीन बार तो जेल में बैठ के इलेक्शन जीता।
और इनका बड़ा भाई सुबहानुल्लाह, शायद उसका नाम था अफजाल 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 अंसारी। सुबहानुल्लाह तो पिता का नाम था, अफजाल अंसारी। वो पाँच बार गाजीपुर से विधायक चुना गया और दो बार मेंबर पार्लियामेंट चुना गया। इनका बेटा भी कुछ एमएलए रहा है इस किस्म की इनके घर की हिस्ट्री। तो एक तरीके से पूरी फैमिली पॉलिटिकल फैमिली, दादा कांग्रेस के प्रधान, पिता कम्युनिस्ट पार्टी के बड़े लीडर, बेटा भाई उनके, एक और भाई था वो भी एमएलए रहा दो बार, आगे इनके बेटे भी एमएलए रहे। तो ये इतना बड़ा पॉलिटिकल पिछोकड़ होने के बाद ये क्राइम की दुनिया में क्यों जाना पड़ा? यहाँ से शुरू होता है किस्सा पॉलिटिकल माफिया का। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह बिहार का सबसे बड़ा सरगना सैयद शहाबुद्दीन, वो भी पाँच बार एमपी बना, जेल में रह के कई बार इलेक्शन जीता, लेकिन उसका नाम था। एंड में वो तिहाड़ जेल में डेथ होती है। उसी तरह अतीक अहमद, बड़ा पॉलिटिक्स में राज चलाया उसने, अभी पिछले साल उसकी डेथ हुई, आपने देखा। जेल से एक हॉस्पिटल में ले जाते हुए हॉस्पिटल के परिसर में उसकी गोलियाँ मार के हत्या कर दी गई पुलिस वालों के सामने और प्रेस वालों के सामने। वो लाइव वीडियोस आपने सबने देखी। इन लोगों को, Mukhtar Ansari को ये लगता था कि उसकी पॉलिटिकल सर्वाइवल, क्योंकि यूपी का माहौल ऐसा बन गया था, अगर आपके पास बाहुबली नहीं है तो आप पॉलिटिक्स में सर्वाइव नहीं कर सकते। तो क्राइम की दुनिया में उन्होंने क्राइम इसलिए नहीं किया कि वो रंगदारी मांगते थे, किसी से पैसा मांगना था, हफ्ता इकट्ठा करते थे जब वो, या कंट्रैक्ट किलिंग नहीं, अपनी पॉलिटिकल होंद को बरकरार रखने के लिए अपने विरोधियों का कत्ल करवा देना, या जो केस बना उस केस में जो गवाह है उनको गवाही से रोकने के लिए उनका कत्ल करवा देना, और उसके साथ साथ जो एक बड़ा चलन है देश में कि जब आपके पास पैसा तो इनके पास पहले से बहुत था, ज़मीन जायदाद भी थी, फैमिली का नाम भी था, पहले बहुजन समाज पार्टी से दो बार एमएलए बने, उसके बाद में इंडिपेंडेंट भी, समाजवादी पार्टी के साथ भी, हर किस्म के हथकंडे, जहाँ से लड्डू मिलता है उसी तरफ हो जाते। ये दस्तूर रहा है, हमारी ट्रेजिडी रही है देश की पॉलिटिशियन। कुछ लोग तो डायरेक्टली इन्वॉल्व हो जाते हैं पॉलिटिशियन क्राइम में, लेकिन कुछ ऐसे हैं जो खुद अपना नाम नहीं आने देते, लेकिन दूसरों से काम करवाते रहते हैं। वो पॉलिटिकल माफिया बहुत खतरनाक होता है। ऐसे बहुत से लोग हैं उत्तर प्रदेश प्रदेश में तो बहुत है। डीपी यादव डीपी यादव का नाम आपने सुना, राजा भैया का नाम आपने सुना, कितने ब्रजेश सिंह का नाम आपने सुना, किसी भी उत्तर प्रदेश के Mafia Don का नाम ले लो, उसका पॉलिटिक्स से रिश्ता निकलेगा। ये उत्तर प्रदेश की ट्रेजिडी रही है। अब पता चला कि मरने के बाद जब उन ये खबरें आने लगी तो पता लगा कि 60 के करीब केस Mukhtar Ansari पे चलते थे। अभी 2005 से 19 साल से वो जेल में है, मतलब बीजेपी की सरकार आने के पहले से जेल में है। इसी तरह मुंबई में, बिहार में, मध्य प्रदेश में बहुत सारे पॉलिटिशियन सरवाइव इसीलिए कर सके कि उनका माफिया के साथ रिश्ता था, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट। लेकिन Mukhtar Ansari सबसे ब्रेजन था, उसको अपनी बाहुबली छवि पे बहुत मान था, फिजिकली स्ट्रांग था, हट्टा कट्टा था। अभी उम्र मरने के समय भी उम्र तकरीबन सिक्सटी सिक्सटी वन की एज है, इकसठ साल, 1963 का बर्थ है। 60 साल की उम्र में 5 बार एमएलए बन जाना और अपने बलबूते पे इतना बड़ा अंपायर खड़ी करना, पैसा इतना कमाना, बीच में कोई ट्रक वगैरह बहुत खरीद लिए, प्रॉपर्टी बहुत बना ली। अब क्योंकि अपने नाम पे नहीं बना सकता था, उसने बेनामी प्रॉपर्टी बना ली। पिछले 3 साल में उत्तर प्रदेश की सरकार ने उसकी तकरीबन 500 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी या या तो जब्त की है या उसके ऊपर बुलडोज़र चला दिया है। गाजीपुर Station, railway station, railway line का जो बड़ा फाटक है, वहाँ से लेके इनके घर तक जो एक किलोमीटर, डेढ़ किलोमीटर का रास्ता है, उसकी दोनों तरफ मैक्सिमम जो इमारतें थी वो Mukhtar Ansari की थी। उनमें से आध पचद्दी में तो बुलडोज़र चल गया, बाकियों को तोड़ फोड़ के रख दिया गया, या उनके ऊपर नोटिस लगे हैं हर तीसरी जगह पे कि ये प्रॉपर्टी ईडी के कब्ज़े में है, कोई इसको हाथ नहीं लगाए, ये प्रॉपर्टी एनआईए ने अपने ताबे में ली हुई है, इसको कोई खरीदो फरोख्त नहीं करे। और कुछ प्रॉपर्टीज पे जो लोकल गवर्नमेंट के बोर्ड लगे हुए हैं, वो सड़क जिस पे एक ज़माने में बिल बोर्ड लगा करते थे Mukhtar Ansari के और उसकी दुकानों के, इनके उनके सब, वहाँ पे अभी उनको सीज करने के काले रंग के नोटिस बोर्ड लगे हुए। लेकिन इनका वो बंगला पुराना जो बना हुआ है वो अभी भी मौजूद है, क्योंकि वो बाप दादा के समय का बना हुआ है, तो वो प्रोसीड ऑफ क्राइम में नहीं आता है, इसलिए उसके ऊपर बुलडोज़र नहीं चला। अब देखिए, इतने सालों से ये आदमी सरगर्म था बहुत। दूसरी जो जब भी जब बीएसपी की सरकार थी, बहुजन समाज पार्टी की, मायावती की सरकार, तो भी इनकी चलती थी। समाजवादी पार्टी की सरकार है तो भी इनकी चलती थी। उसके पहले जब कांग्रेस की सरकार थी वो तो इनकी अपनी पार्टी थी, रूट तो इनका कांग्रेस में था। तो इनके गुनाहों पे पर्दा इसलिए पड़ता रहा क्योंकि ये जो समय की सरकार होती थी उसका प्रोटेक्शन, उसका संरक्षण इनको मिलता था, इसलिए इनको मैं पॉलिटिकल माफिया कहता हूँ। और अंडरवर्ल्ड में आप तब तक सरवाइव नहीं कर सकते जब तक आपको पॉलिटिकल प्रोटेक्शन नहीं मिलेगी। पॉलिटिकल प्रोटेक्शन इसलिए ज़रूरी होती है कि आपको पुलिस प्रोटेक्शन चाहिए होती है, कानून से प्रोटेक्शन चाहिए होती है। इसलिए आप कुछ भी करो, आपके सब गुनाह माफ। अब जिन केसों में पिछले 25 साल से 30 साल से फैसला नहीं हो रहा था, अब एक एक करके पिछले तीन सालों में सबकी जजमेंट आनी शुरू हो गई। पिछले तीन साल के अंदर अंदर तीन केसों में उम्र कैद की सज़ा होगी, बाकी किसी केस में आज सात साल की सज़ा, किसी में दस साल की सज़ा, किसी में जुर्माना, किसी में कुछ, और किसी में बरी भी हो गई। लेकिन फैसले आने लगे क्योंकि अब जो हुकूमत वहाँ पे जिस पार्टी की है उनके साथ इनका कोई रिश्ता बन नहीं पाया।
तो अब जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने नारा दिया था, crime free UP, Uttar Pradesh, अब क्या आपको लगता है कि अतीक अहमद के मरने के बाद या Mukhtar Ansari के मरने के बाद उत्तर प्रदेश से क्राइम ख़त्म हो जाएगा? ये सबसे बड़ा सवाल है। क्राइम कभी किसी इंडिविजुअल के मरने से ख़त्म नहीं होता। क्राइम तो लोगों की जो मानसिकता में घुसा हुआ है, उनके जो सैकड़ों हज़ारों कारिंदे हैं, उनके जहन में जो क्राइम बैठा हुआ, जब तक वो नहीं मरेगा आप राज को क्राइम फ्री, जराइम फ्री नहीं बना सकते हो। क्या और कोई वहाँ पे क्राइम नहीं कर रहा? यही दो आदमी कर रहे थे या दो चार और कर रहे थे, बाकी सब दूध के धुले हुए। ऐसा नहीं होता। क्राइम रेट जो उत्तर प्रदेश का है वो पिछले दस साल में उसमें कोई ज़्यादा गिरावट नहीं है। पब्लिसिटी ज़रूर है कि ख़त्म हो गया, लेकिन कत्ल अभी भी उसी गिनती में हो रहे हैं, चोरी चकारी अभी भी हो रही है, अटैम्प्ट टू मर्डर भी हो रहा है, रेप भी हो रहा है, बंदों को काटा जा रहा है, जलाया जा रहा है, सब चलता है। अगर आपके हॉस्पिटल में गोलियां चलने लग जाएं तो इसको आप अमन कानून की व्यवस्था कहोगे या उसका फेलियर कहोगे? तो एक प्रचार के लिए ये कहना सही है कि हमने सब सरगनाओं को बंद कर दिया, लेकिन जो जेल में बैठे अभी भी अपना धंधा चला रहे हैं उनके बारे में कोई नहीं बोलता। कितने करप्ट लोगों के खिलाफ, क्या करप्शन करना क्राइम नहीं है? अगर आप एंटी करप्शन मेजर लो तो यूपी में सबसे कम एक्शन होता है करप्ट लोगों पे। कोई पकड़ा भी जाएगा एक का छोटा मोटा मुलाजिम, लेकिन जितनी करप्शन लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज में आज तकरीबन हर स्टेट में, भले वो बीजेपी की स्टेट हो या कांग्रेस की हो या किसी लोकल पार्टी की हो, वो थमने का नाम नहीं ले रहे। ब्यूरोक्रेट्स बहुत सारे, क्योंकि उनके पास एब्सोल्यूट पावर है। जितना क्राइम वो कर रहे हैं करप्शन के माध्यम से, उतना शायद क्रिमिनल्स ने भी नहीं किया होगा।
तो अब जब मैं देख रहा था Mukhtar Ansari का पुराना रिकॉर्ड तो 2017 की इलेक्शन में जो पर्चा भरा था जेल में बैठ के 2005 से जेल में है वो आदमी। उसमें अपनी प्रॉपर्टी उसने बाईस करोड़ समथिंग बताई थी और उनके भाई अफजाल अंसारी ने साढ़े तेरह करोड़ की प्रॉपर्टी बताई थी। ये तो वो प्रॉपर्टी है जो इनके अपने नाम पे, जो पुश्तैनी प्रॉपर्टी जिसकी कीमत आज भी ये 1950 के रेट से लगाते हैं, आज के दिन की उसकी मार्केट वैल्यू नहीं लगाते। फॉर एग्जांपल मुंबई में एक फ्लैट जो आप महाड़ा से लेते हो तीस लाख का, आप इलेक्शन लड़ते हो, आप उस महाड़ा के घर में रहते हो, आप लिखोगे तीस लाख का लिया, इस फ्लैट की कीमत तीस लाख है, लेकिन आज के दिन में उसी फ्लैट की कीमत डेढ़ करोड़ है, वो कोई नहीं लिखता। वो कीमत लिखते हैं जिस कीमत पे उन्होंने ख़रीदा था या रेडी रेकनर रेट पे जो कीमत होती है जिसके ऊपर आपको रजिस्ट्रेशन फ़ी या स्टैम्प ड्यूटी भरनी होती, वो रेट देते हैं। मार्केट वैल्यू कोई अपनी प्रॉपर्टी की नहीं देता। तो इसलिए आप अंदाज़ा लगा लो, जो आदमी अपनी प्रॉपर्टी की कीमत 20 करोड़ बताता है ऑफिशियली इलेक्शन में जो भरते हैं डेक्लेरेशन में, तो समझो वो 100 करोड़ की है। तो ये भी एक फ्लॉ है हमारे कानून में कि हम मार्केट वैल्यू की बात नहीं करते। उसमें भी बहुत से जो कारिंदे होते हैं, दूर के रिश्तेदार जो इनके पास ही काम करते हैं, उनके नाम से बहुत सारी प्रॉपर्टी होती है जिसका जिक्र कहीं नहीं आता। अब देखिए, जब मैं पॉलिटिकल क्लाउड की बात करता हूँ तो उसकी सबसे बड़ी एग्जाम्पल Mukhtar Ansari की आती है पंजाब से। 2019 में उसके ऊपर उत्तर प्रदेश में प्रेशर बढ़ता है, उसको लगता है कि मुझे मार दिया जाएगा, तो वो पंजाब के कुछ लीडरों से और पुलिस के अफसरों से मिलकर एक चाल चलता है। मोहाली के एक बड़े बिल्डर से दो करोड़ रुपया की डिमांड की जाती है। ये सब एक सेट प्लॉट था, जैसे फिल्मों का स्क्रिप्ट लिखा जाता है। बिल्डर को कभी कोई थ्रेट नहीं मिली, कभी उसको नहीं, लेकिन सब मिली भगत से उसने कंप्लेंट लिखा दिया कि ऐसे मुझे अंसारी के नाम से, Mukhtar Ansari के नाम से दो करोड़ की फिरौती मांगी जा रही है। मोहाली के पुलिस स्टेशन में मुकदमा दर्ज कर लिया जाता है और प्रोडक्शन वारंट पे उत्तर प्रदेश से Mukhtar Ansari को लाया जाता है और मोहाली को सबसे नज़दीकी जेल लगती है रोपड़ की।
तो वहाँ पे इसको रखा जाता है। दो साल के करीब ये शख्स रोपड़ जेल में रहता है और जेल के साथ ही एक छोटा सा प्लॉट इसका बेटा खरीद लेता है, दूसरे आदमी के साथ मिलके वहाँ पे एक घर बना लेते हैं और वहाँ पे इनके ख़ानदान के लोग आके रहते थे, जिनके लिए जेल में आना जाना ऐसे होता है जैसे आप मॉल में जाते हो। ऊपर से हदायत थी। लोग तो ये भी कहते हैं कि Mukhtar Ansari खुद भी जेल छोड़ के रोड क्रॉस करके अपने घर में आके सो जाता था। जब आपका पॉलिटिकल क्लाउट इतना स्ट्रांग हो, जब आपको मंत्री, संतरी, मुख्यमंत्री सब जानते हो और उस समय आपको दो साल वीआईपी की ट्रीटमेंट जेल में मिले, इन बिटवीन अट्ठाईस बार यूपी गवर्नमेंट ने प्रोडक्शन वारंट भेजा, इसको हमने यूपी के कोर्ट में पेश करना है, इसको भेजिए। तो पंजाब पुलिस और जेल अथॉरिटीज इसलिए नहीं भेजती थी कि ये आदमी मेडिकल फिट नहीं है, व्हील चेयर पे है, अभी हमारे पास इसको लेके जाने का सिक्योरिटी बंदोबस्त नहीं है। ये वो सब वो मेडिकल बोर्ड बना के उसको वो आराम से चलता फिरता था, लेकिन उसको व्हील चेयर पे बैठा दिया। खैर दो साल तक उसको रखा गया। और जब यूपी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में अपील की कि हमारे आदमी को पंजाब वापस नहीं कर रहा है, तो उसमें जो बड़े बड़े वकील खड़े किए पंजाब सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में, उनके ऊपर पचपन लाख का खर्चा भी कर दिया जो सरकार ने दिया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर कर दिया कि इसको यूपी भेजा जाए। और उसके बाद जब कांग्रेस सरकार बदल जाती है तो आम आदमी पार्टी की सरकार बनती है। पहले ही सेशन में उस समय के जेल मंत्री ने बयान दे दिया कि हम ये पचपन लाख रुपया उस पुराने ज़माने के होम मिनिस्टर और जेल मंत्री से वसूल करेंगे जिन्होंने सरकारी खजाने का खर्चा किया एक क्रिमिनल को बचाने के लिए जिसका नाम था Mukhtar Ansari. अब देखिए, आज तक कुछ हुआ नहीं, एफ I R register हुई, ये हुआ, इंक्वायरी हुई, लेकिन एक नया पैसा वसूल नहीं किया गया। अब मैं, मुझे कुछ दोस्तों ने एक पोस्ट भेजी मुझे मेरे व्हाट्सएप पे, जिसमें लिखा गया था कि Mukhtar Ansari को जन्नत में जगह मिलेगी। मैं बहुत हैरान हुआ। मैंने अपने कुछ दोस्तों को फ़ोन किया कि ये कैसे हो सकता है। उसी समय एक और पोस्ट आती है जिसमें लिखा गया था कि सैयद शहाबुद्दीन और अतीक अहमद दोनों रमज़ान के महीने में अल्लाह को प्यारे हुए थे।
और कहा यह जाता है, माना यह जाता है कि जो लोग रमज़ान के महीने में मरते हैं, उनको सीधा जन्नत में जगह मिलती है। कारण ये बताया जाता है कि रमज़ान के महीने में दोज़ख के दरवाज़े बंद हो जाते हैं। मतलब नरक के दरवाज़े रमज़ान के महीने में बंद होते हैं, इसलिए जो भी शख्स इस महीने में मरेगा, वो सीधा जन्नत में जाएगा। ये भी उस पोस्ट में लिखा हुआ था कि सैयद शहाबुद्दीन रोज़े के बाईसवें दिन मरा था और अतीक अहमद जो था वो न, सैयद शहाबुद्दीन अठारहवें दिन मरा था और ये अतीक अहमद बाईसवें दिन मरा था और आज कल जो Mukhtar Ansari की मौत हुई है वो भी रोज़े के अठारहवें दिन हुई है। तो ये तीनों वो उनका मानना है लोगों का कि ये तीनों सीधे जन्नत में गए हैं। इसके कुछ कारण होंगे, अपना यकीन होता है हर धर्म का, अपना हर संप्रदाय का। लेकिन मुझे लगता है कि एक क्रिमिनल जिसने इतने क्राइम किए हों, कत्ल किए, लोगों से मारा मारी, किसी का हाथ काटा, किसी का पाँव काटा, उनको जन्नत में जगह कैसे मिल सकती है? यकीन की बात और है, लेकिन अगर हम दुनियादारी की बात करें, खैर फिर भी कहाँ गए किसी को पता नहीं। ये सब दिल बहलाने की बातें हैं। लेकिन वो शख्स जिसने अपनी पॉलिटिकल लैंड पर इतने साल हुकूमत की, जाना उसको भी खाली हाथ पड़ा है। आज उसका भाई कह रहा है कि पिछले नौ साल में हमारी घर को बर्बाद कर दिया सरकार ने। अब हमारे पास इतने पैसे भी नहीं हैं कि हम आने वाली लोकसभा चुनाव की लड़ाई लड़ सकें। अब हमें अपनी कुछ पुरखों की ज़मीन बेच के ये इलेक्शन लड़नी पड़ेगी, लेकिन लड़ेंगे ज़रूर। सो दोस्तों, ये थी पूरी कहानी Mukhtar Ansari की। आने वाले दिनों में इसी किस्म के किस्से कहानियाँ लेके फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।